Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और जैसा कि आपको पता है कि NTPC का शॉर्ट नोटिस जो है वो कई दिन पहले आ चुका था और आज है 13 सितंबर 2024। कल 14 सितंबर से जो ग्रेजुएट वाली पोस्ट है उस पर आप लोग APPLY कर पाएंगे। तो सुबह से ही स्टूडेंट के कमेंट आ रहे थे कि सर जो डिटेल नोटिफिकेशन है वो कब तक आएगा। तो आपका इंतज़ार ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है, क्योंकि रेलवे ने अभी अभी अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है NTPC का शॉर्ट नोटिस जारी कर दिया है। और वो नोटिस तो आपको दिखाएंगे ही, साथ ही आपको ये बताएंगे कि किस ZONE में आप लोगों को APPLY करना चाहिए, क्योंकि अक्सर ये देखा गया है ALP technician RRB JE में कि एक ZONE को चूज़ करना स्टूडेंट के लिए बहुत ही मुश्किल काम हो जाता है। तो किस ZONE में सबसे अधिक पोस्ट आएंगी वो भी आपको इस वीडियो में बताएंगे। और जो ग्रेजुएट स्टूडेंट हैं वो कल APPLY करने के लिए तैयार रहें, क्योंकि कल से आप लोग APPLY कर पाएंगे। बाकी जो ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट हैं वो 21 सितंबर से APPLY कर पाएंगे, तो उनको अभी थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा। तो चलिए इस वीडियो में आपको सारी चीज़ें बताते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। फ्रेंड्स, अगर आप भी NTPC की तैयारी कर रहे हैं तो किरण पब्लिकेशन की तरफ से आने वाली मैथमेटिक्स की इस बुक का आप लोग यूज़ कर सकते हैं, जिसमें आपको सभी चैप्टर्स के टॉपिक वाइज क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं और जितने भी Exam रेलवे के अभी तक हुए उन सभी के क्वेश्चन आपको सिस्टमेटिक वे में इस बुक में मिल जाते हैं। यहाँ से आप अपना बेस मजबूत कर सकते हैं। सेम बुक रीजनिंग के लिए भी आती है, तो मैथमेटिक्स रीजनिंग का बेस आप यहाँ से बना सकते हैं। और अगर बात करें जीके जीएस की, तो चैप्टर वाइज सॉल्व पेपर आपको इस वाली बुक में मिल जाते हैं। यहाँ से भी आप लोग अपने जीके जीएस को प्रिपेयर कर सकते हैं। बेस मजबूत बनाने के बाद प्रैक्टिस करने के लिए आप NTPC की CBT 1 के 60 सेट का यूज़ कर सकते हैं। इंग्लिश हिंदी दोनों में मिलता है। वॉल्यूम 1 है और ये वॉल्यूम 2 है। टोटल एक सौ उनतीस सेट है जिनसे आप लोग प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। और जीके की प्रैक्टिस करने के लिए सार संग्रह मौजूद है। इन सभी बुक्स के कॉम्बो से आप NTPC की बेहतर तैयारी कर सकते हैं। ये मार्केट में इजीली अवेलेबल भी है, साथ ही लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से भी आप इनको परचेज कर सकते हैं। तो देखिए, अभी अभी जो रेलवे की ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर ये नोटिस सामने आया है और ये अभी केवल बिलासपुर की वेबसाइट पर आया है। कुछ देर में ये सभी वेबसाइट पर आपको देखने को मिल जाएगा। अभी सिर्फ ये एक शॉर्ट नोटिस रेलवे ने जारी किया है और इसमें सिर्फ बेसिक डिटेल्स बताई है कि कल यानी कि 14 तारीख से जो है आप इसमें APPLY कर लेंगे और 13 अक्टूबर इसके लिए लास्ट डेट रहेगी। इन्होंने बताया है कि लेवल 6 और लेवल 5 की यहाँ पर पोस्ट है। 2 पोस्ट लेवल 6 की हैं और 3 पोस्ट लेवल 5 की हैं। लेवल 6 की 2730 पोस्ट है और लेवल 5 की 5383 पोस्ट हैं। एक सवाल यहाँ पर यह भी आ रहा है स्टूडेंट का कि सर क्या लेवल 6 और लेवल 5 के लिए अलग अलग APPLY करना पड़ेगा, क्या दो फॉर्म भरने पड़ेंगे? तो ऐसा नहीं है, आपको इन दोनों पोस्ट पर APPLY करने के लिए एक ही फॉर्म भरना है, क्योंकि दोनों ही ग्रेजुएट लेवल की पोस्ट हैं। जब आप लोग फॉर्म भरेंगे तो वहाँ पर आपको प्रेफरेंस भरने का मौका मिलेगा। शायद वो जब कल फॉर्म खुल जाएगा तो मैं डिटेल में आपको बताऊंगा। तो वहाँ प्रेफरेंस में आप लोग लेवल 6 लेवल 5 अपने अकॉर्डिंग प्रेफरेंस पोस्ट की डाल पाएंगे। बाकी फॉर्म आपको दोनों के लिए एक ही भरना है, ठीक है। तो अभी सिर्फ ये शॉर्ट नोटिस इन्होंने दिया है और नीचे आप लोग डेट देख सकते हैं, 13 तारीख की डेट है, अभी कुछ देर पहले अपडेट हुआ है। सवाल ये उठ रहा है कि इसका डिटेल नोटिफिकेशन कब तक आएगा। तो देखो, उम्मीद है कि शाम तक पूरा डिटेल नोटिफिकेशन आ जाएगा, जिसमें सभी ZONE का कैटेगरी वाइज डाटा होगा कि कहाँ पर कितनी वैकेंसी है और उसके बाद आप लोग APPLY कर पाएंगे। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको फिर भी बता देता हूँ कि किस ZONE में आपको सबसे ज़्यादा वैकेंसी देखने को मिलेगी। देखो, कुछ दिन पहले जो इंटरनल नोटिस सामने आया था और इसमें सेम वैकेंसीज बताई गई थी। इसके साथ यहाँ पर जोन वाइज भी डाटा आया था। अभी जोन वाइज डाटा के आधार पर ही मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि किस जोन में ज़्यादा वैकेंसी आने की उम्मीद है। तो इस पूरे डेटा को जब आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर जैसे आप देख सकते हैं, ये जोन वाइज उन्होंने बताया कि जो सेंट्रल एरिया है, सेंट्रल वाला जोन है, उसमें बिलासपुर मुंबई आता है, उसमें टोटल वैकेंसी है बारह सौ तैंतालीस। तो इस तरह से यहाँ पर इन्होंने पूरा डाटा दे रखा है। तो अभी मैंने थोड़ा सा चीज़ों को एनालाइज किया तो मैंने इसमें ये देखा कि जो बिलासपुर और मुंबई वाला क्षेत्र है वहाँ पर सबसे ज़्यादा वैकेंसी शो हो रही है। उसके बाद जो ईस्टर्न रेलवे में कोलकाता और मालदा वाला क्षेत्र है उसमें भी आप अच्छी खासी वैकेंसी देख सकते हैं, एक हज़ार अस्सी के करीब वैकेंसी है। उसके बाद जो south east, south east central railway, एक सेकंड में थोड़ा नीचे जाता हूँ, साउथ ईस्टर्न रेलवे, ठीक है, साउथ ईस्टर्न रेलवे वाला जो पार्ट है जिसमें कोलकाता और मालदा और रांची आता है, उसमें आपको ठीक ठाक वैकेंसी देखने को मिलेगी, एक हज़ार छियालीस है। और उसके अलावा अगर बात करूँ मैं वेस्टर्न रेलवे वाला, वेस्टर्न रेलवे वाला जो पार्ट है जिसमें अहमदाबाद, भोपाल, मुंबई आता है, वहाँ पर तेरह सौ दो वैकेंसी है। कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पर ज़्यादा वैकेंसी आने की उम्मीद है एक तो बिलासपुर में, इस डाटा के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ। दूसरे नंबर पर आपका मुंबई है, अहमदाबाद है, और इधर आपका जो है मालदा वगैरह जो ये है ईस्टर्न वाले, मालदा हो गया जैसे, या फिर आपका जो है कोलकाता जोन हो गया, इन चार पांच जोन में ज़्यादा वैकेंसी आने की उम्मीद है इस डाटा के अकॉर्डिंग। बाकी शाम तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगा, फिर तो चीज़ें और भी क्लियर हो जाएंगी। अच्छा, यहाँ पर मेन जो हमारा पॉइंट था वो ये था कि भाई जोन का सिलेक्शन कैसे करें, क्योंकि A L P, technician, R R B, J E सबसे बड़ा जो दुविधा स्टूडेंट के लिए रहती है कि भाई कैसे एक जोन को चूज़ करें। तो सबसे पहले तो जब डिटेल नोटिफिकेशन आ जाएगा उसमें आपको देखना है कि आपकी कैटेगरी की वैकेंसीज कहाँ पर ज़्यादा है, क्योंकि देखो पोस्ट कम है, कंपटीशन अच्छा रहेगा, तो आपको थोड़ा स्ट्रेटेजिकली सोचना पड़ेगा। पहले आप अपनी कैटेगरी की वैकेंसी देखेंगे, तीन चार जोन आप चूज़ करें जिसमें आसपास वैकेंसी है। मान लो कि एक स्टूडेंट है, मान लो मैं ही हूँ, मैं you are candidate हूँ, मैंने देखा कि भाई कोलकाता में मेरे लिए अस्सी सीट है, वहीं मेरे बिलासपुर में मेरे लिए पिछहत्तर सीट है, तो ऐसे आसपास वाले आप जोन देखो तीन चार, फिर उन तीन चार जोन में आप लोग थोड़ा सा एनालाइज करो। आप ये देखो कि आप क्या घर के पास जॉब चाहते हो, अगर घर के पास जॉब चाहते हो तो उनमें से जो जोन आपके घर के सबसे नज़दीक हो उसको APPLY कर देना, ठीक है। उसके अलावा अगर कोई पर्टिकुलर जोन आपका फेवरेट है, जैसे चंडीगढ़ जोन बहुत लोगों का फेवरेट होता है, तो आप उसे डाल सकते हो। उसके अलावा एक तीसरी चीज़ होती है कि आप प्रीवियस डेटा को भी एनालाइज कर सकते हो, जैसे कि भाई प्रीवियसली उस जोन का जो आप चूज़ करना चाह रहे हो उसका कट ऑफ कितना रहा था, या वहाँ पर कितने स्टूडेंट की अटेंडेंस रही थी, कितने लोगों ने वहाँ APPLY किया था, वो डाटा आप थोड़ा सा एनालाइज कर सकते हो। और वो डाटा आपको मैं प्रोवाइड करा दूंगा, शाम तक वीडियो बना दूंगा डिटेल में, वहाँ पर आपको एक ही वीडियो में सारी चीज़ मिल जाएंगी। तो इन तीन चार चीज़ों को देखकर ही आप एक जोन को चूज़ करें। किसी के ये कहने पे कि भाई मुंबई अच्छा जोन है यहाँ पे चूज़ कर लो, ऐसे कभी मत करना। मैंने एएलपी में भी यही बताया था स्टूडेंट को, टेक्नीशियन में भी, आरआरबी जेई में भी। कभी दूसरे के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर सोच कर APPLY करोगे तो आप लोग फ़ायदे में नहीं रहोगे। अपने अकॉर्डिंग देखो आप कहाँ सुटेबल रहोगे जॉब करने में, वैसे आप लोग APPLY करो, ठीक है ना। तो जोन चूज़ आप कर लेना जब भी नोटिफिकेशन आ जाएगा, लेकिन उससे पहले जो पूरा डेटा है वो मैं आपको दिखा दूंगा, इसलिए आप लोग हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।